नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में 67th BPSC PT 2022 के लिए प्रैक्टिस सेट डिस्कस करेंगे। ये प्रैक्टिस सेट नंबर 5 है। इसका पहले 4 प्रैक्टिस सेट अपने चैनल पर अपलोड कर दिया गया है, जो इसे नहीं देखे जाके देख लीजिएगा। ये आपके वॉल्यूम 2 है। वॉल्यूम 1 अपने चैनल पर पहले ही अपलोड कर दिया गया है। आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर सारे वीडियो को देख सकते हैं। और इस वीडियो में टोटल आपके 150 क्वेश्चन होगा। 150 में से आप लोग कितने क्वेश्चन सही करते हैं उसके बारे में कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जब तक Telegram group join नहीं किए, Telegram group join कर सकते हैं और Telegram group से इसका मैथ का पीडीएफ को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। नेक्स्ट है, शाहजहाँ द्वारा निर्मित तख्ते ताउत पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो जो तख्ते ताउस है किसके द्वारा निर्मित किया गया था? शाहजहाँ के द्वारा बनाया गया था। और इस पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो मोहम्मद शाह प्रथम था। जो मोहम्मद शाह प्रथम है इसका कार्यकाल कब से कब तक है? तो 1719 से 1748 तक इसका कार्यकाल है। इसमें ध्यान रखना है कि जो तख्ते ताउस है इसे भारत से कौन लेके चला जाता है? तो नादिर शाह लेके चला जाता है। नादिर शाह का आक्रमण होता है मुगल एम्पायर पर, मुगल वंश पर 1739 में। और इसी समय जो है नादिर शाह जो शाहजहाँ के द्वारा निर्मित तख्ते ताउस है इसे अपने साथ लेके चला जाता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस वर्ष यूरोप में अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों के मध्य सप्तवर्षीय युद्ध प्रारंभ हुआ? तो कब प्रारंभ हुआ था? 1756 में प्रारंभ हुआ था। 1756 में प्रारंभ हुआ था। और इसी समय जो है भारत में तृतीय कर्नाटक युद्ध प्रारंभ होता है। जो तृतीय कर्नाटक युद्ध है ये कब से कब तक चलता है? तो 1756 से 1763 तक चलता है। और जो तृतीय कर्नाटक युद्ध होता है इसमें पराजित कौन होते हैं? तो फ्रांसीसी आपके पराजित हो जाते हैं। फ्रांसीसी इसमें पराजित हो जाते हैं। नेक्स्ट है, खगोलीय गणनाओं एवं खगोलीय गणनाओं एवं खोजों के लिए राजा जयसिंह ने वेधशालाओं का निर्माण किन किन स्थानों पर किया था? तो मथुरा में किया था, जयपुर में किया था, दिल्ली में किया था, उज्जैन और वाराणसी। फिर से बोलते हैं, मथुरा, जयपुर, दिल्ली, उज्जैन, वाराणसी में किया गया था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य लॉर्ड वेलेजली के द्वारा नहीं किया गया? तो जो लॉर्ड वेलेजली है इसका कार्यकाल कब से कब तक रहता है? तो जो लॉर्ड वेलेजली है इसका कार्यकाल 1798 से 1805 के बीच में रहता है। तो इसके द्वारा क्या नहीं किया गया देख लीजिए।
सहायक संधि नीति को अपनाया गया, तो ये तो ठीक है। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध से मैसूर का नियंत्रण, ये भी ठीक है। जो चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध है इसी में आपके टीपू सुल्तान मारा जाता है। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कलकत्ता में, तो ये भी ठीक है। पेशवा के साथ बसीन की संधि, तो ये भी ठीक है। तो सारे के सारे ऑप्शन ठीक है, इसमें कोई भी ऑप्शन गलत नहीं है, तो ई ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। प्रथम आंग्ल नेपाल युद्ध की समाप्ति सुगौल की संधि से हुई। सुगौली नामक स्थान कहाँ अवस्थित है? तो बिहार में अवस्थित है, बिहार के पूर्वी चंपारण में स्थित है, बिहार के पूर्वी चंपारण में स्थित है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय दिल्ली में सैनिक का, सैनिकों का वास्तविक नेतृत्व किसने किया था? दोबारा देखिएगा, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय, ठीक है, दिल्ली में जो है सैनिकों का वास्तविक नेतृत्व किसने किया था? तो किसके द्वारा किया गया था? वक्स, वख्त खां के द्वारा किया गया था, ठीक है, वख्त खां के द्वारा किया गया था। जो वख्त खां कौन थे? तो जो बहादुर शाह जफर हैं, जो बहादुर शाह जफर हैं, इनके सेनापति थे। कौन थे? बहादुर शाह जफर के सेनापति थे। हिंदी भाषा के प्रथम समाचार पत्र का प्रकाशन किस स्थान से हुआ? हिंदी भाषा के प्रथम समाचार पत्र का प्रकाशन जो है किस स्थान से हुआ था? तो कलकत्ता से हुआ था। और उसका नाम क्या था? तो उदंत, यहाँ पर लिख देते हैं, उदंत मार्तंड, मार्तंड उसका नाम था। और इसका प्रकाशन कब हुआ था? तो 30 मई 1826 को इसका प्रकाशन हुआ था। किसके द्वारा? तो जुगल किशोर के द्वारा। फिर से बोलते हैं, जुगल किशोर के द्वारा, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस संस्था का गठन दादा भाई नौरोजी ने नहीं किया? तो इसमें से किसका गठन जो है दादा भाई नौरोजी नहीं करते हैं? तो London East London India Society, इसकी स्थापना दादा भाई नौरोजी करते हैं। और जो लंदन इंडिया सोसाइटी है इसकी स्थापना कब की जाती है? तो 1865 में किया जाता है। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, जो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन है इसकी स्थापना दादा भाई नौरोजी करते हैं। कब करते हैं? 1866 में। बम्बे एसोसिएशन, जो बम्बे एसोसिएशन है इसकी स्थापना दादा भाई नौरोजी के द्वारा अठारह सौ बावन में किया जाता है। जबकि बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, इसकी स्थापना जो है दादा भाई नौरोजी के द्वारा नहीं किया जाता है। और इसकी स्थापना किसके द्वारा किया जाता है? तो बदरुद्दीन तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी और फिरोज शाह मेहता के द्वारा किया जाता है। फिरोज शाह मेहता के द्वारा किया जाता है। और कब किया जाता है? तो 1885 में किया जाता है, 1885 में किया जाता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसने कांग्रेस के वार्षिक बैठक को तीन दिन का तमाशा कहा था, तो किसके द्वारा बोला गया था तीन दिन का तमाशा? तो अश्विनी कुमार दत्त के द्वारा बोला गया था। अश्विनी कुमार दत्त के द्वारा बोला गया था। 18 फरवरी 1946 को शाही नौसेना का विद्रोह किस शहर से शुरू हुआ? अच्छा प्रश्न है। अठारह सौ सॉरी अठारह फरवरी 1946 को जो शाही, ध्यान रखिएगा, नौसेना का विद्रोह किस शहर से शुरू होता है? तो बम्बई से शुरू होता है। कहाँ से शुरू होता है? बम्बई से शुरू होता है। और ध्यान रखना है कि जो नौसैनिक विद्रोही थे ये आत्मसमर्पण किसके कहने पर करते हैं? तो मोहम्मद अली जिन्ना और सरदार पटेल के कहने पर जो है आत्मसमर्पण करते हैं। और जो शाही नौसेना का विद्रोह है किस किस जहाज़ से शुरू होता है? तो नोट कीजिएगा, I N S तलवार से प्रारंभ होता है। आई I N S तलवार से शुरू होता है। इसे नोट कीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्य जो है 1931 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन में हुआ था? मौलिक अधिकारों का प्रस्ताव पारित हुआ था, ये तो ठीक है। आर्थिक नीति का प्रस्ताव पारित किया गया, ये भी ठीक है। गांधी इरविन समझौते का अनुमोदन किया गया, तो ये भी ठीक है। तो तीनों आपके जो ऑप्शन है ये ठीक हो जाएगा, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ध्यान रखना है कि 1931 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा किया गया था? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया था। महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम भूख हड़ताल का प्रयोग कब और कहाँ किया? तो महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम भूख हड़ताल का प्रयोग जो है अहमदाबाद में करते हैं और कब करते हैं? 1918 में करते हैं। कब करते हैं? 1918 में करते हैं। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसने नमक सत्याग्रह के दौरान तिरुचिरापल्ली से तिरुचिरापल्ली से जो है वेदारण्यम तक की यात्रा की? तो किसने की? तो सी राजगोपालाचारी ने की। किसने की? सी राजगोपालाचारी ने की। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन जो है क्रिप्स मिशन के साथ कांग्रेस के आधिकारिक वार्ताकार थे? तो कांग्रेस के आधिकारिक वार्ताकार कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू और मौलाना आज़ाद थे। जवाहरलाल नेहरू और मौलाना आज़ाद थे। तो एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। क्रिप्स मिशन भारत में कब आया था? तो 1942 में क्रिप्स मिशन आपके भारत में आया था।
कांग्रेस के सूरत विभाजन के समय भारत का वायसराय कौन था? कांग्रेस के सूरत विभाजन के समय जो है, कांग्रेस के सूरत विभाजन के समय भारत का वायसराय कौन था? तो सबसे पहले इसमें आपको ध्यान रखना है कि जब कांग्रेस का विभाजन होता है, कब होता है? 1907 में होता है, गरम दल और नरम दल में। तो उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड मिंटो सेकेंड था, लॉर्ड मिंटो सेकेंड था। और आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि जब कांग्रेस का 1907 में विभाजन होता है तो इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा किया जा रहा था? इसकी अध्यक्षता जो है किसके द्वारा किया जा रहा था? आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के माध्यम से महिलाओं को मताधिकार प्रदान किया गया था? तो भारत सरकार अधिनियम 1919 के द्वारा जो है महिलाओं को मताधिकार प्रदान किया गया था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अठारह सौ चौवन के वुड डिस्पैच के तहत भारत में लंदन विश्वविद्यालय की तर्ज पर तीन विश्वविद्यालय अठारह सौ सत्तावन में गठित किए गए। निम्नलिखित में से कौन सा विश्वविद्यालय इसमें शामिल नहीं है? तो कलकत्ता विश्वविद्यालय शामिल है, बम्बई भी शामिल है, मद्रास विश्वविद्यालय भी शामिल है, जबकि इलाहाबाद विश्वविद्यालय शामिल नहीं है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत का प्रथम वायसराय कौन थे? तो लॉर्ड कैनिंग थे। भारत का प्रथम वायसराय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग थे। कैनिंग या कैनिंग क्या होता है देख लीजिएगा वो, ठीक है। नेक्स्ट है मित्र मेला संगठन की स्थापना किसने की? तो जो मित्र मेला संगठन है इसकी स्थापना बी डी सावरकर के द्वारा किया गया। और कब किया गया? तो अठारह सौ निन्यानवे में किया गया। और आगे चल के जो मित्र मेला संगठन है ये आपके अभिनव भारत में बदल जाता है, अभिनव भारत में बदल जाता है। और कब बदलता है? तो 1904 में ये बदल जाता है, 1904 में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भारत में कौन सा आंदोलन लोकप्रिय हुआ? जब प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था तो उस समय भारत में कौन सा आंदोलन आपके लोकप्रिय हुआ? तो जो प्रथम विश्व युद्ध था कब से कब तक चला? तो 1914 से 1918 के बीच में चलता है। तो उस समय होम रूल लीग आंदोलन जो है लोकप्रिय हुआ। होम रूल लीग आंदोलन आपके लोकप्रिय हुआ। जो होम रूल लीग आंदोलन था बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट के नेतृत्व में चल रहा था। दक्षिण भारत के ब्रह्म समाज के रूप में प्रसिद्ध वेद समाज की स्थापना किसने की थी? दक्षिण भारत के ब्रह्म समाज के रूप में जो है प्रसिद्ध वेद समाज की स्थापना किसने की थी? तो श्री घरालू नायडू ने, श्री घरालू नायडू ने। और कब? तो अठारह सौ चौंसठ में और मद्रास में इसकी स्थापना की गई थी। इसे दोबारा आपको ध्यान से सुनना है कि केशव चंद्र सेन के प्रयासों से जो है वेद समाज की स्थापना मद्रास के श्री घरालू नायडू ने अठारह में की थी। वेद समाज को ही जो है श्री नायडू ने दक्षिण भारत का ब्रह्म समाज कहा था। ठीक है, नेक्स्ट है कि यदि भगवान भी छुआछूत को बर्दाश्त करे तो मैं भगवान को नहीं मानूंगा। उपरोक्त कथन निम्नलिखित में से किसके द्वारा बोला गया है? तो ये कथन जो है बाल गंगाधर तिलक के द्वारा बोला गया है कि यदि भगवान भी छुआछूत को बर्दाश्त करे तो मैं भगवान को नहीं मानूंगा। ये किसका कथन है, किसका स्टेटमेंट है? तो बाल गंगाधर तिलक का स्टेटमेंट है। किस वर्ष बंगाल एवं बिहार में भूमि किराएदारों के अधिकारों के लिए बंगाल काश्तकारी अधिनियम लाया गया था? ये आपके पूछा हुआ सवाल है BPSC का। किस वर्ष जो है बंगाल एवं बिहार में भूमि किराएदारों के अधिकारों के लिए बंगाल काश्तकारी अधिनियम लाया गया? तो अठारह सौ पचासी में लाया गया था, अठारह सौ पचासी में लाया गया था। मुंगेर में मुंगेर में जो है बरहैया ताल विरोध का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसमें ध्यान रखना है कि जो बरहैया ताल है इसे बकासत लिख देते हैं, वाकासत, बकासत आंदोलन भी बोला जाता है बरहैया ताल विरोध का। तो मुंगेर में जो बरहैया ताल विरोध का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका मुख्य उद्देश्य था कि जमींदारी प्रथा की समाप्ति इसका मुख्य उद्देश्य था। जमींदारी प्रथा की समाप्ति इसका मुख्य उद्देश्य था। और किसके नेतृत्व में यह आंदोलन चल रहा था, इसे नोट कीजिएगा। तो कार्यानंद शर्मा के नेतृत्व में यह आंदोलन चल रहा था। कार्यानंद शर्मा के नेतृत्व में यह आंदोलन आपके चल रहा था मुंगेर में। बिहार में निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान जो है छात्रों द्वारा स्वराज ट्रेन का संचालन किया गया था? अच्छा प्रश्न है कि बिहार में निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान जो है छात्रों द्वारा स्वराज ट्रेन का संचालन किया गया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय, भारत छोड़ो आंदोलन के समय, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन जो है कन्नड़ साहित्य के त्रिरत्न में शामिल नहीं है? जो जो आपके ऑप्शन दिया गया है इसमें से कौन जो है कन्नड़ साहित्य के त्रिरत्न में आपके शामिल नहीं है? तो पंप शामिल है, पोन शामिल है, रन शामिल है, जबकि कम्मन आपके शामिल नहीं है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है कि कम्मन जो है ये तमिल साहित्य है। ये क्या है? ये आपकी तमिल साहित्य है, लेकिन आपसे पूछा क्या गया है कि कन्नड़ साहित्य, तो कम्बन क्या है? तमिल साहित्य, ये ध्यान में रखिएगा।
दिल्ली सल्तनत की राज व्यवस्था के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा कर गैर मुसलमानों से लिया जाता था? गैर मुसलमान से इसमें से कौन सा कर लिया जाता था? तो पहला है खराज। खराज जो है गैर मुसलमानों पर, गैर मुसलमानों से भूमि कर लिया जाता था खराज के रूप में। उसके बाद है जजिया। जो जजिया है गैर मुसलमानों से धार्मिक कर के रूप में लिया जाता था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक और तीन। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसमें ध्यान रखिएगा उस्र, उस्र क्या था? तो उस्र जो है मुसलमानों से भूमि कर लिया जाता था पाँच से दस परसेंट। जकात क्या था? मुसलमानों से धार्मिक कर लिया जाता था जकात के रूप में। ये दोनों अलग अलग पॉइंट है, इसे ध्यान से आप लोग नोट कर लीजिएगा। किस विद्वान के अनुसार मुबारक खिलजी नग्न होकर जो है दरबारियों के बीच दौड़ा करता था? तो किसके द्वारा? ये किस विद्वान के अनुसार जो है मुबारक खिलजी जो है नग्न होकर जो है दरबारियों के बीच दौड़ा करता था? तो जियाउद्दीन बर्नी के अनुसार जो मुबारक खिलजी है नग्न होकर आपके दरबारियों के बीच दौड़ा करता था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बारे में जो मुबारक खिलजी हैं इनके बारे में बहुत विचित्र विचित्र बारे बातें लिखी गई हैं, तो इनके बारे में आप लोग पढ़ सकते हैं, हम तो बोल नहीं सकते हैं। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने जो है दुह अस्पा एवं सिंह अस्पा की नीति को लागू किया? तो किसके द्वारा लागू किया गया था? जहांगीर के द्वारा जो है दुह अस्पा एवं सिंह अस्पा की नीति लागू किया गया था। सतनामी विद्रोह किस मुगल शासक के समय हुआ? तो जो सतनामी विद्रोह है औरंगजेब के समय में होता है। किसके समय में होता है? औरंगजेब के समय में होता है। और कब होता है? तो सोलह सौ बहत्तर में होता है। सोलह सौ बहत्तर में जो है किसानों एवं मुगलों के बीच मथुरा के निकट नार नारनौल, ठीक है, नारनौल नामक स्थान पर विद्रोह होता है और इस विद्रोह को ही जो है सतनामी विद्रोह बोला गया है। तो डी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री ने दारा शिकोह एवं औरंगजेब के मध्य होने वाले उत्तराधिकार के युद्ध का वर्णन किया है? तो किसके द्वारा किया गया है? फ्रांसिस्को, फ्रांसिस वर्नियर के द्वारा किया। किसके द्वारा? फ्रांसिस वर्नियर के द्वारा किया गया है। इसे दोबारा देखिएगा इस क्वेश्चन को कि निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री ने, जो विदेशी यात्री होते थे दारा शिकोह एवं दारा शिकोह कौन है? तो जो औरंगजेब है इसके बड़े भाई है, मतलब कि जो शाहजहाँ है, शाहजहाँ का बड़ा बेटा कौन है? दारा शिकोह है। तो निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री ने दारा शिकोह एवं औरंगजेब के मध्य होने वाले उत्तराधिकार के युद्ध का वर्णन किया था? तो फ्रांसिस वर्नियर ने किया था, फ्रांसिस वर्नियर ने किया था। सिंधु सभ्यता के किस स्थल से बक्राकार ईंट मिले हैं? तो चन्हुदड़ो से मिला है। कहाँ से मिला है? चन्हुदड़ो से मिला है। चन्हुदड़ो वर्तमान में कहाँ स्थित है? तो वर्तमान में सिंध प्रांत पाकिस्तान में स्थित है चन्हुदड़ो। तो सी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। उसके बाद है धौलावीरा, ये कहाँ पर स्थित है? तो भारत के गुजरात डिस्ट्रिक्ट, भारत के भारत के गुजरात राज्य में स्थित है, भारत के जो है गुजरात राज्य में स्थित है। और धौलावीरा मेनली किस लिए प्रसिद्ध है? तो वाटर मैनेजमेंट के लिए धौलावीरा आपके प्रसिद्ध है। ऋग्वेद काल में किस नदी को सर्वाधिक पवित्र माना गया है? ऋग्वेद ऋग्वेद काल में जो है किस नदी को सर्वाधिक पवित्र नदी माना गया है? यहाँ ध्यान रखिएगा कि सर्वाधिक पवित्र तो आपके सरस्वती को माना गया है, लेकिन महत्वपूर्ण नदी किसे माना गया है? सिंधु को। पवित्र तो सरस्वती को माना गया है, लेकिन महत्वपूर्ण नदी जो है सिंधु को माना गया है, सिंधु को माना गया है। और जो सरस्वती नदी है इसे किस किस नाम से जाना जाता है ऋग्वेद काल में? तो देवी देवीतमा, देवीतमा के नाम से, मातेतमा के नाम से, नदीतमा के नाम से, नदीतमा के नाम से। ये नाम आप लोग नोट कर सकते हैं। निम्नलिखित में से किस महाजनपद का संबंध बिहार से नहीं है? इसमें से किसका संबंध जो है बिहार से नहीं है? तो देखिए अंग का संबंध तो बिहार से है, मगध का भी है और बज्जी का भी है, जबकि जो वत्स है, वत्स इसका संबंध आपके बिहार से नहीं है, इसका संबंध उत्तर प्रदेश से है, कौशाम्बी। तो डी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो बज्जी है इसकी राजधानी कहाँ पर थी? तो वैशाली इसकी आपकी राजधानी थी। जो अंग है वर्तमान में भागलपुर और जो मुंगेर का इलाका है यहाँ पर इसका विस्तार था। जो मगध है, मगध आज का जो दक्षिणी बिहार है वहाँ पर विस्तार था मगध का। निम्नलिखित में से कौन अंतिम मौर्य सम्राट था? आप लोग दक्षिणी बिहार समझते हैं जब बोलते हैं ना, तो देखिए जो गंगा है ना, गंगा को दो भागों में कौन, सॉरी बिहार को दो भागों में कौन बांटती है? तो गंगा नदी आपके बिहार के दो भागों में बांटती है। तो गंगा के जो ऊपर वाला हो जाएगा नॉर्थ और गंगा के नीचे वाला हो जाएगा आपके साउथ, ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन जो है अंतिम मौर्य सम्राट था? इसमें से कौन जो है अंतिम मौर्य सम्राट है? तो बृहद्रथ जो है अंतिम मौर्य सम्राट था। बृहद्रथ की हत्या किसके द्वारा किया कर दी जाती है? तो पुष्पमित्र शुंग के द्वारा बृहद्रथ की हत्या कर दी जाती है और शुंग वंश की स्थापना की जाती है एक सौ पचासी बीसी में, एक सौ पचासी बीसी में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस शासक ने पाटलिपुत्र पर आक्रमण कर वहाँ से बुद्ध का भिक्षा पात्र एवं एक अनोखा कुक्कट अपने साथ ले गया? तो कनिष्क के द्वारा। किसके द्वारा? कनिष्क के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसके अनुसार मौर्यकालीन समाज में दास व्यवस्था विद्यमान था? तो किसके अनुसार जो है मौर्यकालीन समाज में आपके दास व्यवस्था आपके विद्वान था? तो इसमें ध्यान रखिएगा मेगास्थनीज और स्ट्रोबे के अनुसार नहीं था, जबकि बौद्ध ग्रंथ त्रिपिटक और कौटिल्य के अनुसार जो है मौर्यकालीन समाज में आपके दास व्यवस्था आपके विद्वान था। तो एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है वैदिक कालीन सभा का संबंध निम्न में से किससे था? तो कुलीन या वृद्ध मनुष्यों की संस्था से था। इस क्वेश्चन को आप लोग भी चेक कीजिएगा और जो सभा और समिति में क्या अंतर है इसे आप सभी लोग पढ़िएगा। सभा और समिति में क्या डिफरेंस था इसे आप सभी लोग पढ़िएगा, क्योंकि अभी एग्जैक्ट जो शब्द है सभा और समिति का दोनों में क्या डिफरेंस था हमारे दिमाग में नहीं आ पा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है कि सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित करना है तो सम्मिलित कर लीजिए। रवि कृति, रवि कृति जो है पुलकेशिन द्वितीय के शासनकाल में था। उसके बाद है कालिदास, जो कालिदास है चंद्रगुप्त द्वितीय के। हरिसेन, हरिसेन जो है ये आपके समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था। वाणभट्ट जो है हर्षवर्धन का था। तो चार एक दो तीन, चार एक दो तीन किसमें है? तो बी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट है कि महाविभास सूत्र जो बौद्ध दर्शन का एक विश्वकोश है की रचना किस बौद्ध संगति में हुई थी? तो चौथी बौद्ध संगति में हुई थी, चौथी चतुर्थ बौद्ध संगति में हुआ था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो राजगिरी में। सेकंड वाला कहाँ पर किया गया था? वैशाली में। तीसरा कहाँ पर किया गया था? तो तीसरा किया गया था आपके राजगिरी में, राजगिरी में किया गया था, सॉरी राजगिरी नहीं पटना में किया गया था। कहाँ पर किया गया था? पटना में किया गया था। पहला किया गया था राजगिरी में, दूसरा वैशाली में, तीसरा आपके पटना में, और चौथा कहाँ पर किया गया था? तो चौथा जम्मू कश्मीर के कुंडल वन में किया गया था, जम्मू कश्मीर के कुंडल वन में किया गया था। और चतुर्थ बौद्ध संगति के समय शासक कौन थे? तो कनिष्क। और जब तृतीय बौद्ध संगति हुआ था तो उस समय शासक कौन थे? तो अशोक उस समय शासक थे। कौन थे? अशोक उस समय शासक थे। नेक्स्ट है कि भारत के प्राचीनतम प्राप्त सिक्के किस धातु के बनाए गए? तो चांदी के बनाए जाते थे। जो सोने के सिक्के तो बहुत बाद में बनाया जाता था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसमें आपको ध्यान रखना है कि जो भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के का प्रचलन किसके द्वारा किया गया था? तो बीम कडफिसेस के द्वारा किया गया था। बीम कड फिशेस के द्वारा किया गया था, कस फिशेस कड फिशेस के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है कि कौन सा जंतु है जिसमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपन्न होती है? तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किसमें संपन्न होती है? तो यूग्लीना में। किसमें? यूग्लीना में जो है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपन्न होती है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। श्वसन तथा उत्सर्जन किस प्रकार की जैविक क्रिया है? श्वसन तथा उत्सर्जन जो है किस प्रकार की क्रिया है, जैविक क्रिया है? तो अपचायक जैविक क्रिया है, अपचायक जैविक क्रिया है। तो बी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जब प्रकाश की किरण किसी कोलाइड या निलंबन से गुजरता है तो टिंडन प्रभाव को प्रदर्शित करता है। इसमें प्रकाश की कौन सी परिघटना होती है? तो इसमें प्रकाश की जो है प्रकीर्णन होता है। इसमें प्रकाश का क्या होता है? प्रकीर्णन होता है। तो ए ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। घने जंगल के आच्छादन से जो है सूर्य किरणें से गुजरने पर टिंडन प्रभाव आपको देखा जा सकता है। या तो फिर आप लोग अपने कमरे में कभी देखिए, एक पतला सा छोटा सा रहेगा खिड़की, जिससे कि एक ईटा के बराबर रहेगा, उससे जो आपके रोशनी आता है उसी को बोला जाता है टिंडन प्रभाव बोला जाता है। ठीक है, फिर से बोलते हैं, या तो फिर आप लोग घर में कभी गांव में देखे होंगे कि जो पहले अपना मट्टी के घर होता था तो उसमें कहीं कहीं पर छेद होता था और उस छेद के माध्यम से जो प्रकाश रूम में आता था तो उसी को बोलते हैं टिंडन प्रभाव। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भोजन का सर्वाधिक अवशोषण कहाँ होता है? भोजन का सर्वाधिक अवशोषण जो है कहाँ पर होता है? तो इलियम में होता है, इलियम में होता है, छोटी आंत में होता है। कहाँ पर? छोटी आंत में होता है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित करना है तो कर लीजिए। एक साइड आपकी खनिज है और कमी के प्रभाव, तो जो खनिज की कमी से क्या प्रभाव होता है देखिए, अगर फास्फोरस की कमी हो जाएगा तो शरीर की वृद्धि एवं कार्य की अवरुद्ध हो जाएगा। गंधक की कमी से जो है प्रोटीन उपापचय की गड़बड़ियाँ आपकी उत्पन्न हो जाती है। पोटेशियम की कमी से जो है पेशियों की दुर्बलता, अंगघात की आशंका रहती है। सोडियम, इसकी कमी से जो है निम्न रक्तचाप होता है, इसकी कमी से जो है निम्न रक्तचाप होता है। तो तीन चार दो एक, तीन चार दो एक, तो सी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि इंसुलिन की रासायनिक प्रकृति क्या होती है। जो इंसुलिन होता है इसकी रासायनिक प्रकृति क्या होती है? तो प्रोटीन प्रोटीन होती है। देखिए बहुत फेमस क्वेश्चन है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा, ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। हमने घटना चक्र में देखा था इसके बारे में, बहुत बार पूछा गया है, इसकी कोई गिनती नहीं है। इंसुलिन की रासायनिक प्रकृति क्या होती है? तो प्रोटीन होती है। क्या होती है? प्रोटीन होती है। तो डी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है पादप हार्मोन के संबंध में सही सम्मिलित नहीं है। पादप हार्मोन के संबंध में सही सम्मिलित नहीं है तो ऑक्सीसंस फल पकाने वाला हार्मोन होता है, तो ये गलत है। ये जो ऑक्सीसंस है ये वृद्धि वर्धक पत्तियों का विलगन रोकना, खरपतवार को नष्ट करना ऑक्सीसंस का काम है, तो पहला ही आपके गलत हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है जिबरेल जिबरेलिन्स बौने पौधे की लंबाई में वृद्धि, तो ये ठीक है। साइटोकाइनिन कोशिका विभाजन, ये भी ठीक है। एब्सिसिक एसिड वृद्धिरोधक, ये भी ठीक है। तो केवल गलत हो जाएगा ए, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित करना है। एक साइड आपकी ईंधन है और इसके घटक है, तो सीएनजी किसका घटक है? तो सीएनजी जो है मीथेन और इथेन का घटक है। एलपीजी किसका घटक है? तो ब्यूटेन और प्रोपेन का घटक है। कोल गैस ये किसका घटक है? तो हाइड्रोजन, मीथेन, कार्बन मोनोऑक्साइड का घटक है। वाटर गैस जो है कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का घटक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार दो तीन एक, चार दो तीन एक, तो बी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? इसमें से कौन आपके सम्मिलित नहीं है? तो देख लीजिए, नीलहरित शैवाल, धान ये ठीक है, एजोला, एजोला मक्का, तो ये आपके गलत हो जाएगा, एजोला आपके धान। राइजोबियम मटर ये ठीक है, एजोबैक्टर गेहूं में ये भी आपके ठीक है। तो एजोला देखिए मक्का में नहीं पाया जाता है, ये आपके धान में पाया जाता है, तो बी ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा, तो बी हमारा उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ जो है ऊर्ध्वपातित पदार्थ नहीं है। ऊर्ध्वपातित बोलने का मतलब है ठोस से सीधे गैस अवस्था में परिवर्तन हो जाना, ठीक है। तो आयोडीन जो है सीधे ठोस से गैस में परिवर्तित हो जाता है, कपूर भी, सूखा बर्फ और कैडमियम भी। तो इसमें कोई भी आपके कथन जो है गलत नहीं है, तो ई ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है चिकित्सक कोविड उन्नीस मरीजों को आरटीपीसीआर टेस्ट कराने की सिफारिश करते हैं। यह नैदानिक परीक्षण पता लगाता है। यह परीक्षण क्या पता लगाता है? तो वायरस के आरएनए का पता लगाता है। वायरस के जो है आरएनए का पता लगाता है, तो सी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित करना है, तो सम्मिलित कर लीजिए। मार्फिन, मार्फिन जो है एनाल्जेसिक हो जाएगा। सोडियम, सोडियम को कहाँ रखा जाता है? तो केरोसिन तेल में। बोरिक अम्ल एंटीसेप्टिक है। जर्मन सिल्वर मिश्र धातु है। तो तीन चार एक दो, तीन चार एक दो किसमें है? तीन चार एक दो, तो डी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई होती है, तो व्यक्ति की आधी होती है, व्यक्ति की आधी होती है, तो बी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। पानी का अपेक्षित घनत्व सर्वाधिक निम्नलिखित तापमान पर होता है, तो किस तापमान पर अधिकतम घनत्व होता है? तो चार डिग्री सेल्सियस और सत्ताईस दो सौ चार डिग्री सेल्सियस और दो सौ सतहत्तर केल्विन पर, तो चार ए और सी दोनों हो जाएगा, ठीक है, ए और सी आपकी दोनों हो जाएगा। सी प्लस दो सौ तिहत्तर, तो फोर सेल्सियस और दो सौ तिहत्तर कितना हो जाएगा? दो सौ सत्तर, तो ए और सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो ई ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, ई ऑप्शन आपका इसका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्रकाश तरंगों के वायु विरल माध्यम से कांच सघन माध्यम में जाने पर प्रभावित होते हैं वे हैं, तो इसमें ध्यान रखना है कि इसे दोबारा देखिए कि प्रकाश तरंगों के वायु से कांच में जाने पर प्रभावित होते हैं वे हैं, तो इसमें ध्यान रखना है कि तरंगदैर्ध्य और वेग आपके जो हैं प्रभावित होते हैं, तरंग दैर्ध्य और वेग जो है ये प्रभावित होते हैं, जबकि आवृत्ति जो है ये आपकी प्रभावित नहीं होता है, जबकि जो आवृत्ति होता है ये आपकी प्रभावित नहीं होता है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्यूज का, फ्यूज का सिद्धांत है, तो फ्यूज का सिद्धांत है कि विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव इसका सिद्धांत है, तो बी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। वृक्क से प्रति घंटा औसत रक्त प्रवाह होता है, तो वृक्क से जो है प्रति मिनट जो है बारह सौ सीसी रक्त का आपके प्रवाह होता है, और घंटा में बोल रहा है तो कितना हो जाएगा आपके बहत्तर हज़ार सीसी हो जाएगा, कितना हो जाएगा? बहत्तर हज़ार सीसी हो जाएगा, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नॉन स्टिक फ्राइंग कड़ाही में लेप लगा होता है। नॉन स्टिक आप लोग देखे भी होंगे, ब्लैक टाइप का होता है। नॉन स्टिक फ्राइंग कड़ाही में लेप लगा होता है, तो किसका लेप लगा होता है? तो टेफ्लॉन का लेप लगा होता है। किसका? टेफ्लॉन का लेप लगा होता है। तो ए ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। सबसे छोटा जीव जो स्वयं विकास एवं प्रजनन करने में समर्थ है उसका नाम क्या है? तो माइकोप्लाज्मा उसका नाम है, माइकोप्लाज्मा उसका नाम है। धान के लिए समानता प्रयोग होने वाला खरपतवार नाशक है, तो टू फोर डी है, टू फोर डी है, तो डी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एक रेखीय नेटवर्क, यह एक रेखीय नेटवर्क है जो उत्पादक जीव में शुरू होता है और शीर्ष परभक्षी प्रजातियों पर जाकर खत्म होता है। तो किसके बारे में बात किया जा रहा है, दोबारा देखिएगा कि यह जो आपका है एक रेखीय नेटवर्क है, यह क्या है? एक रेखीय नेटवर्क है जो उत्पादक जीव में शुरू होता है, जो उत्पादक जीव में शुरू होता है और शीर्ष परभक्षी प्रजाति पर जाके आपकी ख़त्म हो जाता है। तो ये खाद्य श्रृंखला है, ये क्या है? खाद्य श्रृंखला है। तो बी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हमारे देश के शहरों में वायु गुणवत्ता सूचकांक एयर क्वालिटी इंडेक्स का परिकल्पना करने में निम्नलिखित में से किन वायुमंडलीय गैसों का समानता प्रयोग किया जाता है? तो पी एम टेन का, पी एम टू पॉइंट फाइव का, एन ओ टू का, एस ओ टू का, सी ओ का, सी ओ का, उसके बाद ओ थ्री का, एन एच थ्री का और पी बी का। तो एक से अधिक ऑप्शन ठीक हो जाएगा, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पारितंत्र इकोसिस्टम शब्द का पूर्ण वर्णन करता है? तो इसमें से सारे ऑप्शन को पढ़ लीजिए और कौन जो है एक जो शब्द है जो इकोसिस्टम का वर्णन करता है, तो पढ़ लीजिए। एक दूसरे से अनुन्याय क्रिया करने वाले जीव का एक समुदाय है, ये आपके गलत है। पृथ्वी का वह भाग जो सजीव जीवों द्वारा आवासित है, ये भी गलत है। जीवों का समुदाय और साथ ही पर्यावरण जिसमें वह रहते हैं, तो ये तो ठीक है। किसी भौगोलिक क्षेत्र में वनस्पति जात और प्राणी जात, तो ये भी आपकी गलत है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कृषि कार्य में नाइट्रोजनी उर्वरकों के अत्यधिक या अनुपयुक्त प्रयोग का क्या प्रभाव होता है? तो क्या प्रभाव होता है? नाइट्रोजन यौगिकरण, सूक्ष्म जीवों का मिट्टी में प्रादुर्भवन, प्रोलिफरेशन हो सकता है, तो ये तो गलत है। मिट्टी की अम्लता में बढ़ोतरी हो सकती है, ये ठीक है। मिट्टी की क्षारीयता में बढ़ोतरी हो सकती है, ये गलत है। भौम जल में नाइट्रोजन का निक्षालन, लिंचिंग हो सकता है, तो ये ठीक है। तो बी और जो डी ऑप्शन आपका ठीक है, तो एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। जो ए वाला ऑप्शन है इसे आप लोग चेक कीजिएगा, ठीक है। इस ऑप्शन को आप लोग चेक कर सकते हैं, इस ऑप्शन को आप लोग चेक कर सकते हैं। देखिए इसका उत्तर तो यही होगा क्योंकि बी और डी तो कन्फर्म हमें है, लेकिन जो ए वाला ऑप्शन है इसके बारे में हम ढूंढे, हमें पता नहीं चला, आप लोग चेक कीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक जीव जो है यन तीनों जीवों के वर्ग का नहीं है? तो केकड़ा जो है अन्य तीनों वर्ग के जीव से अलग है। केकड़ा जो है नोट कीजिएगा, केकड़ा, केकड़ा जो है मेले, मेले कोस्ट्रेका, मेले कोस्ट्रेका वर्ग में आपके आता है, जबकि बिच्छू, बरूथी और मकड़ी जो है, ये मकड़ी जो है अरे क्रीड़ा वर्ग में आते हैं। किस वर्ग में आते हैं? अरे क्रीड़ा वर्ग में आपके आते हैं। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड का योगदान करता है? अच्छा प्रश्न, दोबारा देखिएगा इस क्वेश्चन को कि निम्न में से कौन सा कार्बन चक्र में जो है कार्बन डाइऑक-, कार्बन डाइऑक्साइड का योगदान करता है? तो ज्वालामुखी क्रिया तो करता है, शोषण भी करता है, जैव पदार्थ का क्षय भी करता है, जबकि जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होता है तो उस समय ऑक्सीजन का क्या किया जाता है, विमुक्त किया जाता है। तो बी वाला ऑप्शन आपका ये आपके गलत हो जाएगा, बाकी ए सी डी आपके सही हो जाएगा। तो एक से अधिक ऑप्शन ठीक होने के कारण ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जब सूरज की किरणें वर्षा की बूंदों पर गिरती है तो इंद्रधनुष बनता है। जब सूरज की किरणें जो है वर्षा की बूंदों पर गिरती है तो इंद्रधनुष बनता है। इसके लिए निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक परिघटनाएं जिम्मेदार है? तो इसके लिए जो है अपवर्तन और आंतरिक प्रवर्तन जिम्मेदार है। अपवर्तन और आंतरिक प्रवर्तन जिम्मेदार है, तो एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है क्लोरीनीकरण। क्लोरीनीकरण पानी को शुद्ध करने की एक प्रक्रिया है। क्लोरीन को रोगाणुनाशी क्रिया का मुख्य कारण क्या है? क्लोरीन को जो है रोगाणुनाशी क्रिया नाशी क्रिया का मुख्य कारण क्या है? तो इसका जो मुख्य कारण है, पानी में क्लोरीन मिलाए जाने पर हाइड्रोक्लोरीन अम्ल बनता है, तो ये गलत है। पानी में क्लोरीन मिलाए जाने पर जो है हाइड्रोक्लोरस अम्ल बनना, तो ये ऑप्शन आपका ठीक है। उसके बाद सी देखिए, पानी में क्लोरीन मिलाए जाने पर जो है नवजात ऑक्सीजन का बनना, ये आपके गलत है। पानी में क्लोरीन मिलाए जाने पर हाइड्रोजन का बनना, ये भी गलत है। तो बी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा, बी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। एक माइक्रोन लंबाई प्रदर्शित करता है, एक जो माइक्रोन है ये लंबाई प्रदर्शित करता है, तो एक यहाँ ध्यान रखिएगा कि एक माइक्रोन जो लंबाई प्रदर्शित करता है दस पर पावर माइनस छः मीटर करता है, लेकिन ऑप्शन क्या दिया गया है, सेंटीमीटर में दिया गया है, तो कितना हो जाएगा, एक पर पावर सॉरी दस पर पावर माइनस चार सेंटीमीटर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दस पर पावर माइनस चार सेंटीमीटर हो जाएगा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित युगों में से कौन सा एक जो है सही सम्मिलित नहीं है, इसमें से कौन आपका जो है एक सही सम्मिलित नहीं है। तो देख लीजिए, ओडोमीटर वाहन के पहियों द्वारा तय की गई दूरी का यंत्र मापा जाता है ओडोमीटर से, तो सही बात है। उसके बाद है ओंडोमीटर, सो विद्युत चुंबकीय तरंगों की तरंगदैर्ध्य मापने का यंत्र है, ये भी ठीक है। एमीटर विद्युत शक्ति मापक यंत्र है, तो ये गलत है। जो एमीटर है इससे जो एमीटर है इससे विद्युत धारा का मापन किया जाता है, किससे, इससे जो है विद्युत धारा विद्युत धारा का मापन किया जाता है। हाइग्रोमीटर सापेक्षित आर्द्रता का मापन यंत्र है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि सी आपकी गलत है। उसके बाद नेक्स्ट है कि किस देश के द्वारा दुनिया का पहला ऊर्जा द्वीप का निर्माण किया जा रहा है, तो डेनमार्क के द्वारा किया जा रहा है। टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 के पदक तालिका में भारत का स्थान कौन सा है, तो भारत का स्थान चौबीसवां है। भारत के द्वारा कुल 19 पदक जीता गया है, जिसमें से पाँच स्वर्ण है, आठ रजत है और छः आपके कांस्य पदक था, तो ए ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। शांति के नोबेल पुरस्कार 2021 के लिए चुना गया है, तो शांति का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है, तो मारिया रेसा, मारिया मारिया रेसा और आद्रेवेविच मुराटोव को दिया गया है। जो मारिया रेसा ये फिलीपींस के हैं और जो मुराटेव हैं, मुराटेव टेब टोब ये कहाँ के हैं? ये आपके रूस के हैं। तो संयुक्त रूप से जो शांति का नोबेल पुरस्कार 2021 दिया गया था दो व्यक्ति को, एक एक का नाम है मारिया रेसा, एक का नाम है मुराटोव। जो मुराटोव है ये कहाँ के हैं? तो ये रूस के हैं। मारिया रेसा आपके फिलीपींस के हैं। तो एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। हाल ही में किसे जो है केंद्रीय सतर्कता आयुक्त सीबीसी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो सीबीसी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो सुरेश एन पटेल को। किसे? सुरेश एन पटेल को नियुक्त किया गया है। तो बी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। ब्राज़ील द्वारा विकसित पहली पृथ्वी अवलोकन उपग्रह अमेजोनिया जीरो टू इसरो के किस प्रक्षेपण यान से प्रक्षेपित किया गया है? तो P S L V P S L V C fifty one से, P S L V C fifty one से किया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में भारत निम्न में से किस स्थान पर है? तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में जो है भारत का स्थान एक सौ बयालीसवां है, भारत का स्थान एक सौ बयालीसवां है। और जो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक है किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो नोट कीजिएगा, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर के द्वारा जारी किया जाता है, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा जारी किया जाता है। तो डी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है केनेथ कोंडा, जिनका जून 2021 में निधन हो गया, निम्न में से किस देश के प्रथम राष्ट्रपति और संस्थापक थे? तो जाम्बिया के। कहाँ के? जाम्बिया के। तो बी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। बिहार की पहली एथेनॉल यूनिट की स्थापना निम्न में से किस जिला में प्रस्तावित है? तो गोपालगंज में प्रस्तावित है। कहाँ पर प्रस्तावित है? तो गोपालगंज में प्रस्तावित है इथेनॉल यूनिट की स्थापना। इसे दोबारा देखिएगा कि बिहार की पहली इथेनॉल यूनिट की स्थापना निम्न में से जो है किस जिला में प्रस्तावित है? तो गोपालगंज में प्रस्तावित है। तो डी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से किसे जो है वर्ष 2021 के अर्थशास्त्र के प्रतिष्ठित हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो कौशिक बसु को सम्मानित किया गया है। कौशिक बसु को। अर्जुन पुरस्कार विजेता नंदू नाटिकर का जुलाई 2021 में निधन हो गया। निम्न में से किस खेल से इनका संबंध था? तो बैडमिंटन से इनका संबंध था, बैडमिंटन से इनका संबंध था। तो डी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है तेईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप 2026 का आयोजन किन किस देश में किया जाएगा? तो इसमें ध्यान रखिएगा कि यूएसए, यूएसए, मैक्सिको और कनाडा, ये तीन देशों में जो है संयुक्त रूप से तेईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप 2026 का आयोजन किया जाएगा। तो एक से अधिक ऑप्शन सही हो जाएगा। 2022 का जो फीफा का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो कतर में इसका आयोजन किया जाएगा। कहाँ पर? कतर में इसका आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट है कि अगस्त 2021 में अल मोहेद अल हिंदी नामक सैन्य अभ्यास किन दो देशों के बीच में संपन्न हुआ है? तो भारत और सऊदी अरब के बीच में संपन्न हुआ है अल मोहेद अल हिंदी नामक सैन्य अभ्यास। तो बी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अप्रैल 2021 में निम्न में से किस महान हिंदू दार्शनिक और चिंतक की 104वीं जयंती मनाई गई? तो किसकी मनाई गई? श्री रामानुजाचार्य की। श्री रामानुजाचार्य की। तो सी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। हाल ही में किसे जो है संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो नाजत शमीम खान को। नाजत शमीम खान को, जो नाजत शमीम खान है इनका संबंध किस देश से है? तो फिजी, फिजी देश से इनका संबंध है। फिजी जो देश है किस महासागर में स्थित है? तो प्रशांत महासागर में स्थित है। वर्ष 2021 में कितने भारतीय समुद्री तटों को जो है ब्लू फ्लैग प्रमाण प्राप्त हुआ है? तो दो। कितने? दो समुद्री तटों को जो है ब्लू फ्लैग प्रमाण प्राप्त हुआ है। टोटल भारत के 10 तटों को जो है ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र आपके प्राप्त हो चुका है। आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि जो अभी हाल ही में जो है दो आपके जो तट को ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र प्रदान किया गया उसका नाम क्या है, उसका नाम क्या है, आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। गूगल भी कर सकते हैं। बिहार के निम्न में से किस जिले में तालाब के ऊपर तैरता हुआ बिजली घर बनाया जा रहा है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि बिहार के निम्न में से किस जिले में तालाब के ऊपर तैरता हुआ बिजली घर बनाया जा रहा है? तो दरभंगा सुपौल में, दरभंगा और सुपौल में जो है तालाब के ऊपर तैरता हुआ बिजली घर बनाया जा रहा है। तो सी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हवा से कार्बन डाइऑक्साइड को सोखने वाला दुनिया के सबसे बड़े प्लांट का संचालन कहाँ हो रहा है? कहाँ पर हो रहा है? तो आइसलैंड में हो रहा है। कहाँ पर हो रहा है? आइसलैंड में हो रहा है। आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि जो आइसलैंड है किस महासागर में स्थित है।
आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट है कि आत्मनिर्भर बिहार के सात निश्चय टू दो हज़ार बीस पच्चीस के अंतर्गत वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में विभिन्न विभागों के अंतर्गत कुल बजट का प्रावधान कितना है? तो कुल बजट का प्रावधान है पचपन सौ करोड़ रुपया। कितना है? पचपन सौ करोड़ रुपया आपके प्रावधान है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निश्चय टू और निश्चय वन इसके बारे में आप लोग डिटेल से पढ़ लीजिएगा, और नहीं तो निश्चय वन और निश्चय टू के बारे में आपका हम एक स्पेशल वीडियो बना देंगे ताकि ये दोनों में आपको डिफरेंस पता चल जाए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। नेक्स्ट है बजट 2022-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2022-23 में राज्य का कुल राजस्व व्यय कुल व्यय का कितना प्रतिशत अनुमानित है? तो अस्सी पॉइंट अस्सी पॉइंट सात छः परसेंट आपके अनुमानित है। कितना है? अस्सी पॉइंट सात छः परसेंट आपके अनुमानित है। इस क्वेश्चन को दोबारा देखिएगा कि बिहार बजट 2022-23 के अनुसार जो है वित्तीय वर्ष 2022-23 में राज्य का कुल राजस्व व्यय कुल व्यय का कितना प्रतिशत आपके अनुमानित है? तो अस्सी पॉइंट सात छः परसेंट आपके अनुमानित है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जो पूंजीगत व्यय कितना अनुमानित है? तो पूंजीगत जो व्यय अनुमानित है उन्नीस पॉइंट दो चार परसेंट है, उन्नीस पॉइंट दो चार परसेंट है। भारत का पहला अनाज एटीएम किस शहर में खोला गया है? तो गुरुग्राम में खोला गया है। गुरुग्राम किस राज्य में है? तो हरियाणा में स्थित है। बिटकॉइन को कानूनी तौर पर अपनाने वाला विश्व का पहला देश कौन बन गया है? तो अल सल्वाडोर बन गया है। साथ ही ध्यान रखना है कि पहला बिटकॉइन शहर जो है किसके द्वारा विकसित किया जा रहा है? तो अल सल्वाडोर के द्वारा विकसित किया जा रहा है पहला बिटकॉइन शहर। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में तीन हज़ार रन बनाने वाले विश्व के पहले बल्लेबाज कौन है? तो विश्व के जो पहले बल्लेबाज हैं उनका नाम है विराट कोहली। क्या नाम है उनका? विराट कोहली उनका नाम है। नेक्स्ट है एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय खिलाड़ी हैं तो पूजा रानी, पूजा रानी और संजीत के द्वारा जीता गया है। जो पूजा रानी है इनके द्वारा 75 किलोग्राम भार वर्ग में जीता गया है, जबकि संजीत कुमार के द्वारा जो है तिरानवे किलोग्राम भार वर्ग में जीता गया है। तो एक से अधिक ऑप्शन ठीक हो जाएगा, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दुबई में आयोजित जो है एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 में भारत ने कुल आपके 15 पदक जीता है। भारत कितना पदक जीतता है? भारत कुल आपके 15 पदक जीतता है, जिसमें से दो आपके स्वर्ण तो देख चुके हैं और पाँच रजत और आठ, पाँच रजत और आठ आपके कांस्य पदक जीता जाता है। तो टोटल कितना हो जाएगा? पंद्रह हो जाएगा।
नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2021 में प्रथम स्थान किस देश को मिला है? तो प्रथम स्थान अमेरिका को मिला है। और भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को चालीसवां स्थान दिया गया है। निम्न में से किस राज्य के द्वारा लाडली लक्ष्मी योजना की शुरुआत की गई है? तो जो लाडली लक्ष्मी योजना है इसकी शुरुआत मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा किया गया है। किसके द्वारा? मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा किया गया है। और इस योजना के तहत जो है कॉलेज कॉलेज तथा विश्वविद्यालय में प्रवेश लेने वाली छात्रों को जो है बीस हज़ार रुपये दिए जाते हैं। फिर से बोलते हैं कि जो लाडली लक्ष्मी योजना है इसके तहत कॉलेज तथा विश्वविद्यालय में प्रवेश लेने वाली छात्रों को जो है बीस हज़ार रुपया देती है मध्य प्रदेश सरकार। नेक्स्ट है मातृ कवच अभियान किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया है? तो जो मातृ कवच अभियान है केरल के द्वारा शुरू किया गया। किसके द्वारा? केरल के द्वारा शुरू किया गया है। केरल सरकार द्वारा जो है गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण हेतु जो है मातृ कवच अभियान शुरू किया गया है। नेक्स्ट है Indian and Asian geopolitics the past the present पुस्तक के लेखक कौन है? द पास्ट द प्रेजेंट पुस्तक के लेखक कौन है? तो शिव शंकर मेनन है। कौन है? शिव शंकर मेनन है। नेक्स्ट है किस राज्य सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग को बढ़ावा देने के लिए इलेक्ट्रॉनिक पार्क की स्थापना की घोषणा की है? तो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा ये घोषणा किया गया है इलेक्ट्रॉनिक पार्क की स्थापना की। तो बी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश में दूसरी बार मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं। बिहार के किस जिले में विकेंद्रीकृत जैव चिकित्सा अवशिष्ट भस्म की स्थापना की गई है? इसके बारे में बिहार स्पेशल करंट अफेयर में पढ़ा भी चुके हैं कि बिहार के किस जिले में जो है विकेंद्रीकृत जैव चिकित्सा, ध्यान रखिएगा जैव चिकित्सा अवशिष्ट, जो चिकित्सा से अवशिष्ट निकलता है, जैव चिकित्सा अवशिष्ट भस्म की स्थापना की गई है। तो कहाँ पर? बक्सर में। कहाँ पर? बक्सर में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? तो प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार विजय राघवन के द्वारा जो है इसका उद्घाटन किया गया था। सो नोट कीजिएगा। किस राज्य सरकार ने जनसंख्या नियंत्रण करने हेतु एक नई जनसंख्या नीति की शुरुआत की है? तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा किया गया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व जल संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मार्च को जो है विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है।
नेक्स्ट है, अपने प्रदूषकों के कारण कौन सी नदी जो है जैविक मरुस्थल कहलाती है? अपने प्रदूषकों के कारण जो है कौन सी नदी जो है जैविक मरुस्थल कहलाती है? तो दामोदर नदी। कौन सी नदी को? दामोदर नदी को बोला जाता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग्मों पर आपको विचार करना है तो विचार कर लीजिए। राष्ट्रीय उद्यान, उद्यान से होकर बहने वाली नदी। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान से कौन सी नदी होकर बहती है? रामगंगा, तो ये ठीक है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान से मानस, ये गलत है। कौन सी नदी बहती है? ब्रह्मपुत्र नदी बहती है, ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी बहती है। साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान से कावेरी नदी, ये गलत है। कौन सी नदी? ये यूपीएससी का पूछा हुआ स्टेटमेंट है, कुंथी नदी। तो केवल आपका एक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा, बाकी सारे ऑप्शन गलत हो जाएगा। अब पूछा आपके सही सम्मिलित है, तो केवल एक सही सम्मिलित है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है? नागपुर महाराष्ट्र में स्थित है। भारत के अधिकांश वन्यजीव संरक्षित घिरे हुए हैं घने जंगलों से, नदियों एवं झीलों से, मानव बस्तियों से, पर्वत एवं पहाड़ियों से। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत के अधिकांश जो वन्यजीव संरक्षित क्षेत्र हैं वो आपके मानव बस्तियों से घिरे हुए हैं, क्योंकि आपको पता है कि भारत में आबादी बहुत ही एक्सेस है। नेक्स्ट है कि किस बायोम में सबसे कम तापमान पाया जाता है? तो किस जो आपके बायोम है वहाँ पर सबसे कम तापमान पाया जाता है? सवाना बायोम में, मानसून वन बायोम में, कोंधारी वन बायोम में, सदाबहार वर्षा वन बायोम में। तो किस बायोम में सबसे कम तापांतर पाया जाता है? तो सदाबहार वन वर्षा बायोम में जो है सबसे कम आपके तापांतर पाया पाया जाता है। तो डी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है लिबनिट्ज पर्वत कहाँ स्थित है? लिबनिट्ज पर्वत जो है कहाँ पर स्थित है? तो चंद्रमा पर स्थित है। कहाँ पर? चंद्रमा पर आपके स्थित है। तो बी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है रेगिस्तानी क्षेत्र में मशरूम शैल का निर्माण किस प्रक्रिया के द्वारा होता है? रेगिस्तानी क्षेत्र में जो है मशरूम शैल का निर्माण किस प्रक्रिया के द्वारा होता है? तो अपघर्षण अपघर्षण प्रक्रिया के कारण होता है। मशरूम शैल या छत्र कसीला वायु द्वारा निर्मित क्या है? स्थलाकृति है। किसके द्वारा निर्मित किया जाता है? हवा के द्वारा निर्मित स्थलाकृति है और इसका निर्माण जो है अपघर्षण प्रक्रिया के द्वारा होता है। यह स्थलाकृति जो है समानता मरुस्थलीय या अर्धशुष्क अर्धशुष्क क्षेत्र में आपके पाया जाता है।
नेक्स्ट है, पृथ्वी के क्रस्ट का औसत घनत्व कितना होता है? तो 2.7 ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब होता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी के क्रस्ट का जो निर्माण है किससे होता है? तो बेसाल्ट चट्टान से होता है। किससे होता है? बेसाल्ट चट्टान से होता है। नेक्स्ट है कि सिस्ट, सिस्ट जो है किस प्रकार के चट्टान का कायांतरित रूप है? तो जो सिस्ट है ये आपके बेसाल्ट का ही, बेसाल्ट का ही कायांतरित रूप है। तो सी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विश्व का सबसे बड़ा सिनकोना उत्पाद देश कौन सा है? तो इंडोनेशिया है। और जो सिनकोना वृक्ष होता है इसके छाल से मलेरिया की दवा बनाई जाती है। जवाहर सुरंग बनिहाल दर्रा में स्थित है, जहां से निम्न में से कौन सा सड़क मार्ग गुजरता है? जहां से आपके जो है कौन सा सड़क मार्ग गुजरता है? तो जम्मू से श्रीनगर के लिए। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व का सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट हिमालय के किस भाग में स्थित है? तो हिमालय के जो है लघु, लघु हिमालय नहीं, बृहद, ट्रांस, लघु, शिवालिक, तो बृहद हिमालय में स्थित है। ठीक है, बृहद हिमालय में स्थित है। विश्व का सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट जो है हिमालय के किस भाग में स्थित है? तो बृहद हिमालय में स्थित है। सबसे पुराना कौन है? तो ट्रांस हिमालय सबसे पुराना है। नेक्स्ट है, संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित एरिजोना किस खनिज के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो जो एरिजोना है ये तांबा के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। और सबसे अधिक तांबा का उत्पादन किस देश के द्वारा किया जाता है? तो चिली के द्वारा सबसे अधिक तांबा का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट है, सिमुम किस क्षेत्र में बहने वाली हवा है? तो जो सिमुम है अरब क्षेत्र में बहने वाली हवा है, अरब रेगिस्तान में बहने वाली गर्म एवं शुष्क हवा है, गर्म एवं शुष्क हवा है। नेक्स्ट है ईरी झील एवं मिशिगन झील। यहाँ मिशिगन नहीं होना चाहिए, यहाँ पर होना चाहिए ओंटारियो। क्या होना चाहिए? ओंटोर, ओंटारियो। तो ईरी झील और ओंटारियो झील को जोड़ने वाली कौन सी नहर है? तो ईरी नहर है। ठीक है, ईरी नहर है। जो मिशिगन झील है ये आपके यूएसए में स्थित है। ध्यान रखिएगा, जो मिशिगन झील है यूएसए में स्थित है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार सरकार ने किस योजना के तहत जो है यूपीएससी और BPSC की तैयारी कर रही महिलाओं के लिए प्रोत्साहन राशि की शुरुआत की है? तो मुख्यमंत्री नारी शक्ति योजना के तहत जो है यूपीएससी और BPSC की तैयारी कर रही महिलाओं के लिए प्रोत्साहन राशि की शुरुआत की गई है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम जो है बिहार सरकार द्वारा संचालित सात निश्चय योजना में शामिल नहीं है? तो सुलभ संपर्कता शामिल है, हर खेत तक सिंचाई का पानी शामिल है, आर्थिक हल युवाओं का बल ये आपके सात निश्चय एक का है, और आरक्षित रोजगार महिलाओं का अधिकार ये भी आपके ये भी आपके जो सात निश्चय एक का है। तो केवल ए और बी ऑप्शन ठीक हो जाएगा, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको हम बता देते हैं, आप लोग ध्यान से सुन लीजिए या तो आप लोग लिख भी लीजिएगा, ठीक है, कि सात निश्चय में क्या क्या है। पहला नोट कीजिए, युवा शक्ति बिहार की प्रगति, फिर से बोलते हैं युवा शक्ति बिहार की प्रगति। दूसरा है सशक्त महिला सक्षम महिला। तीसरा है हर खेत तक सिंचाई की पानी। चौथा है स्वच्छ गांव समृद्ध गांव। तीसरा था हर खेत तक सिंचाई का पानी। चौथा है स्वच्छ गांव समृद्ध गांव। पांचवा है स्वच्छ शहर विकसित शहर। छठा है सुलभ संपर्कता। सातवां है सबके लिए अतिरिक्त स्वास्थ्य सुविधा। सातवां है सबके लिए अतिरिक्त स्वास्थ्य सुविधा। इसे आप लोग नोट भी कर सकते हैं बार बार रिवीजन करने के लिए। नेक्स्ट है बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार 2020-21 में राज्य में सकल राज्य घरेलू उत्पाद में द्वितीय क्षेत्र का कितना हिस्सा रहा है? तो कितना रहा है? 19.5%। तो ए ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। बिहार बजट 2022-23 के 23 में वित्तीय वर्ष 2022 में शिक्षा विभाग के लिए कितनी राशि प्रस्तावित है? तो शिक्षा विभाग के लिए जो है उनचालीस हज़ार एक सौ इक्यानवे पॉइंट सतासी करोड़ रुपये आपके प्रस्तावित है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्ष 2020-21 में कपास का सर्वाधिक उत्पादन करने वाले राज्यों का सही क्रम क्या होगा? तो सबसे अधिक जो कपास का उत्पादन महाराष्ट्र के द्वारा किया गया है, उसके बाद सेकेंड आपका है गुजरात और तीसरा आपका है तेलंगाना। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय आय में निम्नलिखित में से कौन सी मदें शामिल नहीं की जाती है? तो राष्ट्रीय आय में जो है सैनिक तथा सुरक्षा सेवाएं शामिल की जाती है। सरकार द्वारा जनता को प्रदान की गई निःशुल्क सेवाएं भी प्रदान की जाती है। विदेशों विदेशों में स्थित भारतीय बैंकों की आय भी आपके शामिल है। विदेशों से प्राप्त उपहार आपके शामिल नहीं है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार में अधिकांश वर्षा कहाँ से प्राप्त होती है? तो बिहार में अधिकांश वर्षा जो है बंगाल की खाड़ी से प्राप्त होती है, बंगाल की खाड़ी से मिलती है। किस पंचवर्षीय योजना के दौरान भारत में एलपीजी नीति अपनाया गया था?
तो इसमें आपको ध्यान रखना है जो एलपीजी नीति है उन्नीस सौ इक्यानवे में अपनाया गया था। और एलपीजी का फुल फॉर्म क्या होता है? एलपीजी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन इसका फुल फॉर्म होता है। इसमें कोई पंचवर्षीय योजना नहीं चल रही थी, इसमें आपके वार्षिक योजना चल रहा था। इस समय जो है वार्षिक योजना चल रहा था, तो इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है फिजिकल पॉलिसी, राजकोषीय नीति संबंधित है मौद्रिक नीति से, बैंकिंग व्यवस्था से, आर्थिक प्रगति से, सरकार की प्राप्ति और व्यय से। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है पी नोट्स किससे संबंधित है? पार्टिसिपेटरी नोट किससे संबंधित है? तो विदेशी संस्थागत निवेशक से, विदेशी संस्थागत निवेशक से। तो डी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत कब हुई? तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत जो है 22 जनवरी 2015 को हुआ। कब हुआ? 22 जनवरी 2015 को। तो बी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वन आवरण वाले निम्न राज्यों का सही क्रम क्या है? तो सबसे अधिक जो क्षेत्रफल के अनुसार कौन है? सबसे आगे तो आपके मध्य प्रदेश है, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश है, फिर छत्तीसगढ़ है और उसके बाद उड़ीसा है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और पांचवा आपके महाराष्ट्र, पांचवा में आपके महाराष्ट्र है। नेक्स्ट है कि पहली बार परिसीमन आयोग का गठन कब किया गया? तो पहली बार जो परिसीमन आयोग है इसका गठन उन्नीस सौ बावन में किया गया था। कब किया गया था? उन्नीस सौ बावन में परिसीमन आयोग का गठन किया गया था। एक निर्वाचित संविधान द्वारा भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव सर्वप्रथम किया गया था किसके द्वारा? तो क्रिप्स मिशन के द्वारा किया गया था। क्रिप्स मिशन के द्वारा किया गया था। क्रिप्स मिशन कब आया था? उन्नीस सौ बयालीस में आपके भारत में आता है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जो है तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा अभी पालन करने वाला पहला राज्य बना? बहुत ही अच्छा ये प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जो है तिहत्तरवें संविधान संशोधन का अभिपालन करने वाला पहला राज्य कौन है? मध्य प्रदेश है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हुआ। ये ध्यान रखिएगा, ये आपके जो संविधान ये कब बनता है? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे को आपके संविधान बन जाता है, लेकिन ये लागू कब से होता है? तो चौबीस अप्रैल 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से आपके ये लागू हो जाता है। और आपको ध्यान रखना है कि उन्नीस सौ चौरानवे में मध्य प्रदेश के द्वारा इसे लागू कर दिया जाता है। मध्य प्रदेश के द्वारा इसे लागू कर दिया जाता है अपने विधानसभा से इसे पारित करके। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसी राज्य में नगरपालिका का सीमा क्षेत्र अधिसूचित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सक्षम है? तो इसमें सक्षम कौन है? संबंधित राज्य का राज्यपाल, ठीक है, संबंधित राज्य का राज्यपाल। तो बी ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत के राष्ट्रपति के द्वारा अध्यादेश जारी करने की परिस्थिति के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन आपके सही नहीं है? सरकार के समक्ष आकस्मिक परिस्थिति विद्यमान हो तो कर सकते हैं, लोकसभा सत्र में ना हो तो कर सकते हैं, राज्यसभा सत्र में ना हो तो कर सकते हैं, संसद के दोनों सदनों सत्र में ना हो तो कर सकते हैं। तो इसमें सारे के सारे ऑप्शन सही है, इसमें से कोई भी गलत नहीं है, तो ई ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न संविधान संशोधन में से किस एक के अंतर्गत दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनी? तो सिक्सटी नाइनवा संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे के द्वारा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दिल्ली विधानसभा में कितने सीट हैं? तो दिल्ली विधानसभा में सत्तर सीट हैं। और कितने परसेंट लोग मंत्री बन सकते हैं? तो दिल्ली विधानसभा में दस परसेंट लोग मंत्री बन सकते हैं, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किसने कहा था कि राष्ट्रपति का राजकीय आपात संविधान के साथ धोखा है? किसने कहा था कि राष्ट्रपति का राजकीय आपात जो है संविधान के साथ धोखा किसके द्वारा बोला गया था? तो के एम नाम्बियार के द्वारा बोला गया था। किसके द्वारा? के एम के एम नाम्बियार के द्वारा बोला गया था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल बनाने संबंधी प्रावधान किस संविधान संशोधन के द्वारा किया गया है? तो सातवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के द्वारा किया गया है। सातवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के द्वारा किया गया है। तो सी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाया जाना संबंधित प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो यूएसए के संविधान से लिया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। महाभियोग भी कहाँ से लिया गया है? तो जो महाभियोग है ये भी आपके यूएसए के संविधान से लिया गया है। केंद्रीय सतर्कता आयोग का गठन किस समिति की अनुशंसा पर किया गया? तो संस्थानम समिति की अनुशंसा पर किया गया। उन्नीस सौ चौंसठ में संस्थानम समिति की अनुशंसा पर किया गया।
भारतीय संविधान के निम्न में से किस अनुच्छेद के या किस अनुच्छेद में अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान है? दोबारा देखिएगा, भारतीय संविधान के निम्न में से किस अनुच्छेद में अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान है? तो अनुच्छेद दो सौ तिरसठ में, अनुच्छेद दो सौ तिरसठ में। निम्न में से कौन सा या से संवैधानिक संस्थाओं के अंतर्गत नहीं आता है या आते हैं? तो देख लीजिए, राष्ट्रीय महिला आयोग ये आपके नहीं आता है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ये भी नहीं आता है, ये भी आपके दोनों नहीं आता है। उसके बाद है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, ये आपके आता है। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग ये भी आता है। तो पूछा क्या गया था आपसे कि संवैधानिक संस्थाओं के अंतर्गत नहीं आता है, तो एक और दो नहीं आता है, तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत चुनाव आयोग, वित्त आयोग, ये सारे आपके संवैधानिक संस्थाएं हैं। उसके बाद मैथ का सवाल है, इसे आप लोग सोल्व कर लीजिएगा। 141 का ए होगा, एक सौ बयालीस, एक सौ बयालीस का ई होगा, एक सौ तैंतालीस का डी होगा, इसे आप सभी लोग सोल्व कर लीजिएगा। एक सौ चौवालीस डी, एक सौ चौवालीस का डी नहीं ए होगा, ठीक है, रीजनिंग है। और एक सौ पैंतालीस डी, एक सौ छियालीस, एक सौ छियालीस का डी, एक सौ सैंतालीस ए, एक सौ अड़तालीस ए, एक सौ उनचास के ई, एक सौ पचास के बी। इसका जो आपका मैथ का पीडीएफ है Telegram group से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसका पहले प्रैक्टिस सेट चार का भी आपका जो मैथ का पीडीएफ दिया नहीं गया था, इसे चार और पाँच को आज दे दिया जाएगा, तो आप लोग दोनों का सेट देख सकते हैं। टोटल आपके 150 प्रश्नों को सोल्व किया गया, मैंने तो 140 किया, आपने 10 किया, तो 150 हो गया। तो इसमें से कितना क्वेश्चन आप सभी लोग सही किए उसके बारे में कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगता है तो वीडियो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर किया कीजिए, ताकि औरों को भी इससे फ़ायदा हो सके। तो ठीक है, थैंक यू।